Hello friends, I am Tanvi and welcome to my channel tastewithease. तो आज मैं बनाने वाली हूँ suji ka upma. आइए देखते हैं उसकी रेसिपी। यहाँ मैंने कढ़ाई ली है और गैस ऑन कर दी है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच घी। जब ये मेल्ट हो जाएगा तब इसमें डालेंगे एक कटोरी सूजी। अब मिक्स कर लेंगे और इसको लो फ्लेम पर लाइट ब्राउन होने तक भूनेंगे। हमारी सूजी का कलर लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब मैंने उसी कढ़ाई में एक चम्मच घी और लिया है और इसको गर्म कर लेंगे। अब इसमें डाला है मैंने चार से पाँच चम्मच मूंगफली के दामने दाने और इनको लाइट ब्राउन कर लेंगे, रोस्ट कर लेंगे लो फ्लेम पे। हमारी जो मूंगफली हैं बहुत अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। पाँच से दस मिनट लगे इनको रोस्ट होने में लो फ्लेम पे। तो अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच घी और लिया है। जब ये गर्म हो जाएगा तब यहाँ पे मैंने डाला है आधा चम्मच राई के दाने, पाँच से दस करी पत्ते और जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें डालेंगे एक कट, कटी हुई, बारीक कटी हुई प्याज और इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो चम्मच उड़द की दाल, जो वाइट वाली होती है वो वाली, और इसको मिक्स करके अच्छे से लो फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक भून लेंगे। हमारी दाल करारी सी हो गई है, क्रिस्पी हो गई है। तो अब इस टाइम पे मैं डाल एक बारीक कटा हुआ टमाटर और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। आधी टीस्पून मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर और मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो ग्लास पानी। अब यहाँ पे मैंने डाला है आधी चम्मच चीनी। ये ऑप्शनल है, आपको डालना हो तो आप डाल लीजिएगा, अदरवाइज़ स्किप कर दीजिएगा। जब हमारा पानी बहुत अच्छे से उबल जाएगा तब हम इसमें धीरे धीरे करते हुए सूजी डालेंगे। एक हाथ से डालेंगे, एक हाथ से चलाएंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना पड़ जाएं। और मिक्स करते हुए पाँच से दस मिनट के लिए इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे सूजी को गलने देंगे। पाँच से दस मिनट हो गए हैं और हमारी सूजी बहुत अच्छे से गल गई है। हमारा उपमा बन गया है। इस टाइम पे मैंने गैस ऑफ कर दी थी। अब यहाँ पे मैंने डाला है एक नींबू का रस। अब डाल रही हूँ मैं एक चम्मच देसी घी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे मूंगफलियाँ जो हमने भून के रखी हुई थी और हमारा हेल्दी यमी उपमा बिल्कुल तैयार है। ये ब्रेकफास्ट के लिए बहुत हेल्दी ऑप्शन है, तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसी तरह की नई वीडियो के साथ जल्दी मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।